नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ आपका AI एंकर NISPAKSH. महिलाओं के लिए लोकसभा और विधानसभाओं में तैंतीस प्रतिशत आरक्षण के विधेयक पर लोकसभा की मुहर लग गई है। महिला आरक्षण बिल के समर्थन में चार सौ चून और केवल दो वोट विरोध में पीडीडी। नारी शक्ति वंदन अधिनियम लोकसभा में पास होने के बाद आज राज्यसभा में इस पर चर्चा होगी। बता दें कि विधेयक के अनुसार परिसीमन प्रक्रिया शुरू होने के बाद आरक्षण लागू होगा और पंद्रह सालों तक जारी रहेगा। उत्तर प्रदेश का पहला व्यापार मेला यूपी इंटरनेशनल ट्रेड शो इक्कीस से पच्चीस सितंबर तक सभी के स्वागत के लिए तैयार है। ये किसी भी राज्य सरकार का अपनी तरह का पहला व्यापार मेला है। पहले यूपी ट्रेड शो का उद्घाटन भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उपस्थिति में करेंगी। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी गुरुवार को सुबह सुबह दिल्ली के आनंद विहार रेलवे स्टेशन पहुंचे। उन्होंने स्टेशन पर काम करने वाले कुलियों और अन्य कामगारों से बातचीत की। राहुल गांधी बड़े ध्यान से कुलियों के मन की बात सुनते नजर आए। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से इतर द्विपक्षीय बैठक के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को गणतंत्र दिवस समारोह में आमंत्रित किया है। यह जानकारी अमेरिकी राजदूत एरिक गार्सेटी ने दी है। इस साल के समारोह में मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सिसी मुख्य अतिथि थे। नासिक के प्याज व्यापारियों ने अपनी मांगों को लेकर बुधवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू कर दी। हड़ताल महाराष्ट्र के दूसरे हिस्सों में भी फैलने की आशंका है। इससे प्याज की सप्लाई पर असर पड़ेगा और प्याज महंगा हो सकता है। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने बुधवार को तीन मुक्केबाजों द्वारा दायर याचिका खारिज करते हुए कहा कि एशियाई खेल इस हफ्ते शुरू हो रहे हैं, इसलिए अब ट्रायल्स कराना संभव नहीं है। इन मुक्केबाजों में विश्व चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता अमित पंघाल भी शामिल हैं। एशियाई खेल तेईस सितंबर से हांगझो में शुरू होंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि महंगाई को लेकर अन्य राज्य राजस्थान की नकल कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में चार सौ पचास रुपए का सिलेंडर कर दिया और प्रधानमंत्री को भी दो सौ रुपए कम करने पड़े। मैं प्रधानमंत्री से मांग करता हूं कि आप गैस सिलेंडर के दाम पांच सौ रुपए करें। अगर राज्य सरकार कर सकती है तो केंद्र क्यों नहीं? वहां नोट की कमी है, आरबीआई उनके पास में है। हमें तो लोन देने के लिए भी आपसे पूछना पड़ता है। मैं बिना केंद्र सरकार की अनुमति के एक लाख रुपए का भी लोन नहीं ले सकता। केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने कांग्रेस के नेता और टीएमसी के सांसद के आरोपों का खंडन करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने इसरो के वैज्ञानिकों को भरपूर समर्थन दिया है, उसकी कोई तुलना नहीं कर सकता। कांग्रेस के एक नेता ने कहा और टीएमसी के सांसद ने भी कहा कि इसरो के वैज्ञानिकों को वेतन नहीं मिल रहा। ये लोग ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं? इसरो के सभी वैज्ञानिकों ने खुद कहा है और सेवानिवृत्त वैज्ञानिकों ने भी कहा है कि पेंशन तक भी नियमित तौर पर मिलती है।
एशियन गेम्स 2023 में महिला क्रिकेट का पहला क्वार्टर फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। यह मैच भारत और मलेशिया के बीच हांगझोउ के पिंगफेंग कैंपस स्टेडियम में खेला जा रहा है। जैसा कि पहले से अंदेशा था, बारिश ने मैच में खलल डाला और सिर्फ 15 ओवर का कर दिया गया। टॉस का बॉस मलेशिया ने भारत को पहले बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। मलेशिया बारिश के बाद पिच का फायदा उठाना चाहते थे, लेकिन पासा उल्टा पड़ गया और भारत ने मलेशियाई गेंदबाजों के छक्के छुड़ा दिए। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहिए News World India.